हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रोहतास निमी है और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Nimi G Net Pro पे। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटे का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली Videos को आसानी से देख सकें। दोस्तों, आज हमारे लिए एक बहुत ही अच्छी खुशखबरी है। आज N T A U G C NET ने ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट कर दी है जून 2020 एग्ज़ाम के लिए। तो चलिए अब हम देखते हैं कि किस तरह से हम ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं और क्या ऑफिशियल वेबसाइट पे अभी तक आया है या नहीं लिंक। ये देखिए ugc net हम लिखेंगे गूगल के अंदर और सबसे पहले ही ऑफिशियल लिंक यहाँ पे हमें दिखाई दे जाएगा। यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो ये हमारी ऑफिशियल वेबसाइट nta net की ओपन हो जाएगी। और यहाँ पे ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे ये लिखा हुआ है fill application form UGC NET June 2020। इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमारे सामने ये फॉर्म ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं जून 2020 यहाँ पे लिखा हुआ है। तो यहाँ से आप अपना Registration कर सकते हैं। सॉरी, ये देखिए, ये रहा स्टेप टू अप्लाई ऑनलाइन। यहाँ पे अप्लाई फॉर ऑनलाइन Registration, यहाँ पे न्यू Registration यहाँ से आप कर सकते हैं। न्यू Registration यहाँ से करना हुआ दोस्तों। ये तो हमारा उसके लिए है, Registration होने के बाद लॉगिन वगैरह करना है उसके लिए है। तो यहाँ से आप ऑनलाइन Registration कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करके देखता हूँ क्या आता है हमारे सामने। यहाँ पे जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो हमारे सामने एक और पेज ओपन होगा। और अभी जैसे कि यहाँ पे एक चीज़ मैं बता दूँ कि अगर अभी आप अप्लाई करेंगे तो शायद अप्लाई ना कर पाए, क्योंकि एक साथ हज़ारों लाखों लोग अप्लाई कर रहे हैं। तो हो सकता है नेटवर्क प्रॉब्लम आए या सर्वर बिजी रहे। तो आपसे मैं यही कहूँगा कि आप आराम से अप्लाई कर लेना, कोई जल्दबाजी करने की हमें कोई ज़रूरत नहीं है। तो आप आराम से अप्लाई कर लेना। और जब आप अप्लाई करें ना तो कुछ चीज़ें ध्यान रखना कि एक तो आपका जो कैटेगरी है वो ध्यान से फिल करना, क्योंकि कई स्टूडेंट को मैंने देखा है उन्होंने जैसे कि ओबीसी के अंदर क्लियर कर लिया, जेआरएफ क्लियर कर लिया, लेकिन जब उन्होंने अपना फॉर्म देखा तो उसके अंदर गलती से उन्हें जनरल पे टिक हो गया। तो इन ये जो बेसिक चीज़ें इन पे आप ध्यान देना, ये गलत ना हो जाए। और एक और स्टूडेंट था, उन्होंने देखा कि जब उन्होंने एडमिट कार्ड निकाला तो उनकी जो फ़ोटो थी वो चेंज हो गई थी कंप्यूटर ऑपरेटर से। तो ये सारी चीज़ें बेसिक चीज़ें, ये सब आप ध्यान दे लेना। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे जनरल की फ़ीस है एक हज़ार रुपये, ओबीसी की पाँच सौ है और एससी एसटी की ढाई सौ रुपये यहाँ पे दी गई है। और यहाँ पे आप सारी चीज़ें यहाँ पे दी गई है, जैसे कि जो फोटोग्राफ है वो जेपीजी फॉर्मेट के अंदर होना चाहिए और उसका साइज़ 10 से 200 केबी के अंदर होना चाहिए। साइज़ ऑफ स्कैन सिग्नेचर का जो साइज़ है चार केबी से 30 केबी के बीच में होना चाहिए। और यहाँ पे और भी कई चीज़ें दी गई, आप ये सभी पढ़ लेना दोस्तों, सारी चीज़ें पढ़ के फिर आप यहाँ पे I have download information bulletin यहाँ पे इस पे क्लिक करके क्लिक here to proceed इस पे क्लिक कर लेना। यहाँ से आप आसानी से अपना ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। और इंफॉर्मेशन बुलेटिन अगर आपको डाउनलोड करना है तो यहाँ से आप कर सकते हैं। ये एक मिनट, ये ओपन नहीं हो रहा, ये शायद होम पेज से ओपन हो जाएगा। ये कोई ज़रूरी नहीं है, वैसे इसके अंदर नॉर्मल चीज़ें दी है। चलिए हम देख लेते हैं इंफॉर्मेशन बुलेटिन। ये देखिए यहाँ पे इसके अंदर क्या है वो भी हम देख लेते हैं ताकि हमें अच्छे से समझ में आ जाए सारी चीज़ें। इसमें इंस्ट्रक्शन दी हुई होती है कि किस तरह से आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है, किस तरह से फ़ीस पे करनी है, एडमिट कार्ड कब आएगा, ये सारी चीज़ें इसके अंदर दी हुई होती है। तो हम देख लेते हैं यहाँ पे ये ओपन हो रहा है, शायद नेटवर्क प्रॉब्लम की वजह से थोड़ा इसमें टाइम लग रहा है। तो आपको मैं यही सजेस्ट करूँगा कि आप जो फॉर्म है वो आराम से भरना, ध्यान से भरना ताकि कोई गलती ना हो जाए। ये देखिए यहाँ पे हमारा इंफॉर्मेशन बुलेटिन यहाँ पे आ गया है। इसके अंदर सारी जानकारी दी गई है कि कब से जो फॉर्म अप्लाई है। ये देखिए 16 तारीख से फॉर्म, यानी कि आज से फॉर्म अप्लाई होने शुरू हो गए और 16 अप्रैल तक ये फॉर्म भरे जाएंगे। और उसके बाद में देखिए यहाँ पे इन्होंने दिया है कि लास्ट डेट वो फॉर सक्सेसफुल ट्रांजैक्शन, यानी कि फ़ीस पे करने के 17 अप्रैल लास्ट डेट दी हुई है। और उसके बाद में देखिए जो लेट फीस है जो है वो यहाँ पे इन्होंने शायद नहीं दी। यहाँ पे फ़ी पेबल बाय कैंडिडेट, यहाँ पे कैटेगरी वाइज फीस यहाँ पे इन्होंने दी गई है। और यहाँ पे देखिए correction, correction in particular application form ये दिया है 18 अप्रैल से 24 अप्रैल के बीच में कर सकते हैं। उसके बाद में डाउनलोड ऑफ एडमिट कार्ड 15 मई को एडमिट कार्ड हमारा आ जाएगा। उसके बाद में डेट ऑफ एग्जामिनेशन यहाँ पे आप देख सकते हैं 15 जून से 20 जून के बीच में हमारे एग्ज़ाम चलेंगे, यानी कि पाँच दिन, पाँच छः दिन एग्ज़ाम चलेंगे। और यहाँ पे सारी चीज़ दी गई है कि जो एग्ज़ाम होगा वो 180 मिनट यानी कि 3 घंटे का एग्ज़ाम होगा और बीच में कोई ब्रेक नहीं है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। और पेपर फर्स्ट और सेकंड एक साथ दोनों होंगे। और टाइमिंग ऑफ एग्जामिनेशन ये है, दो शिफ्ट होगी, सुबह की साढ़े नौ बजे से साढ़े बारह बजे तक होगी और इवनिंग की ढाई बजे से साढ़े पाँच बजे तक होगी। तो यहाँ पे ये कुछ मेन मेन इम्पोर्टेंट जानकारी दी गई है। और डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट, रिजल्ट कब आएगा हमारा 5 जुलाई को हमारा रिजल्ट आएगा। तो यहाँ से आप पूरी जानकारी ले सकते हैं। और नीचे इन्होंने सारी चीज़ें दी गई है कि किस तरह से आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है, क्या करना है, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाएगी। तो यहाँ से आप बिल्कुल आसानी से फॉर्म भर सकते हैं। और एक बार फिर से मैं आपको वही बात कहूँगा कि ध्यान से भरना ताकि कोई गलती ना हो जाए। और तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल और हमारी app Nimi G Net app download नहीं किया है तो वो जल्दी से जल्दी डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि उसके अंदर हम आपको बहुत अच्छे तरीके से स्टडी करवा रहे हैं। वहाँ से आप ओल्ड ईयर क्वेश्चन पेपर ले सकते हैं दिसंबर 2019 तक, और कंप्लीट स्टडी नोट्स है, Live Mock Test है उस ऐप के अंदर। तो अगर आपने अभी तक डाउनलोड नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी हमारी ऐप को डाउनलोड कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए। थैंक यू दोस्तों।